करेंगे IGNOU Indira Gandhi National Open University की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी किया गया है, जो कि है फ्रेंड्स आपके junior assistant cum typist means JAT post के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म फ्रेंड्स 22 मार्च 2023 से आपके स्टार्ट हो गए हैं और आप इसमें फ्रेंड्स 20 अप्रैल 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। करेक्शन फ्रेंड्स आप 21 अप्रैल से 22 अप्रैल तक कर पाएंगे। आपके एडमिट कार्ड और डेट ऑफ एग्जाम की जानकारी आपको जल्दी ही आपको अवेलेबल करा दी जाएगी। अभी के लिए फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसका ऑफिशियल ऑनलाइन पोर्टल है, आप न्यू रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करेंगे, आपके सामने फ्रेंड्स इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आईडी टाइप का, तो आप यहां से कोई भी आईडी टाइप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप PAN card, passport, ration card, bank passbook, driving licence या कोई एनी अदर आप मान लीजिए आधार कार्ड नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ पर आधार कार्ड नंबर दे सकते हैं। मैं अभी फ्रेंड्स सिर्फ यहाँ पर सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आप एंटर करेंगे। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में फ्रेंड्स आपको सबसे पहले आपके एड्रेस की जानकारी फिल करनी है। आपका फ्रेंड्स जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। सब लोकलिटी क्या है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। लोकलिटी क्या है वो आप दे सकते हैं। कंट्री आपको फ्रेंड्स यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। स्टेट या यूटी फ्रेंड्स क्या है आपका वो आपको सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको आपका पिन कोड देना होगा। अब यहाँ पर देखिए जो एड्रेस है ये कॉरस्पॉन्डेंस है, क्योंकि नीचे आपको परमानेंट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर ये आपके प्रेजेंट एड्रेस से सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आपका मेल आईडी देना है, आपका मोबाइल नंबर देना है और ये एक्टिव एंड वैलिड होने चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एड्रेस सेम है तो आप सेम पर एंट्री कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पासवर्ड जो आपको जनरेट करना है वो 8 से 13 करेक्टर का होना चाहिए। Upper case, lower case, numerical value, special character उस पासवर्ड में होने चाहिए। सैंपल मैं यहाँ पर लिखकर दिखा रहा हूँ, जैसे आपने अपर केस यूज़ कर लिया, आपने यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर लिए, आपने नंबर्स यूज़ कर लिए और कोई भी special character at the rate, star, hash आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो जो पासवर्ड आपसे यहाँ पर मांगा गया है वो पासवर्ड आपको यहाँ पर इस तरह से जनरेट करना होगा। इसके बाद कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप ले सकते हैं, उस सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर आप दीजिए, इस कैप्चा कोड को फिल कीजिए और यहाँ से सबमिट डाटा को कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको डाटा को डिक्लेयर करना है, आपने जो भी जानकारी फिल की है वो आप चेक कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे एग्री करेंगे, कोई गलती है तो एडिट कीजिए, नहीं तो आप सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो फ्रेंड्स ओटीपी वेरीफाई करने के बाद देखिए मोबाइल नंबर अब आपका वेरीफाई हो गया है। अब उसके बाद वेरीफाई मेल आईडी पर आप क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो भी ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आपको फ्रेंड्स फिल करना है और उसके बाद फ्रेंड्स ओटीपी जनरेट करना आपको होगा। ओटीपी जनरेट करने के बाद फ्रेंड्स आपको ओटीपी को वेरीफाई करना है और ओटीपी वेरीफाई होने के बाद देखिए अब आपकी दोनों डिटेल्स वेरीफाई हो गई हैं। अब आप कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे। फॉर्म में फ्रेंड्स जो स्टेप दिए गए हैं इन स्टेप में आपको फॉर्म को कंप्लीट करना है। सबसे पहले है पर्सनल डिटेल, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले नेशनलिटी आप सेलेक्ट कीजिए, कैटेगरी जनरल है, S C, S T, O B C आप सेलेक्ट कर सकते हैं, पी एच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं, और यहाँ 40% अबाव है या लेस देन 40% है वो आपको सेलेक्ट करना होगा, नहीं तो आप नो करेंगे। डायबिटिक कैंडिडेट है या नहीं है। इसके बाद friends disable defence service personnel है या नहीं है, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट आप है या नहीं है, आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, स्पोर्ट्स पर्सन है तो यस या नो आप कर सकते हैं। ये करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड मिलता है, ये कैप्चा कोड आपको फिल करना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद आधार कार्ड नंबर आपके पास है तो आप यस कर सकते हैं और डाटा को सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद है तीन ऑप्शन। अब अपना जो आपका आधार कार्ड नंबर है वो आप साझा करने के लिए तैयार हैं, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड की जानकारी आवेदन पत्र से अलग है तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद डिक्लेयर करके आगे जा सकते हैं, और आप नहीं तैयार हैं तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो आप पहले या दूसरे में से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें, इसके बाद यहाँ से डिक्लेयर करके इस कैप्चा कोड को फिल कर कर आप सबमिट एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए पोस्ट सेलेक्ट करनी है जो कि है जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। इसके बाद आपका एग्जाम सिटी आपको चूज करना है। सबसे पहले आप स्टेट चूज करेंगे और उसके बाद आप सेंटर चूज करेंगे। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी फ्रेंड्स सेंटर आप यहाँ पर लेना चाहें वो सेंटर आप यहाँ पर ले सकते हैं। सेंटर्स का फ्रेंड जो ऑप्शन है इसमें आपको तीन सेंटर्स चूज करने के ऑप्शन मिलते हैं। इसके बाद टाइपिंग स्पीड आपको आनी चाहिए, आप यहाँ पर यस करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस सिक्योरिटी कोड को फिल करेंगे और इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से डाटा को कर देंगे। इसके बाद है फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो कि है क्वालिफिकेशन का। क्वालिफिकेशन में पास स्टेटस में आपको पास रहेगा टेंथ के लिए। ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, कोर्स या स्ट्रीम सेलेक्ट करना है, बोर्ड का नाम आपको देखिए यहाँ पर जो लिस्ट है वो आपको मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग जो भी बोर्ड है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। रिजल्ट आपका परसेंटेज है या सीजीपी है वो आपको सेलेक्ट करना है। टोटल मार्क्स और मार्क्स ऑब्टेन आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करने हैं, आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद आपको रोल नंबर देना है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो स्कूल का नाम है, इंस्टीट्यूट का नाम है, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे और पूरा एड्रेस जो भी है आपके स्कूल का वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है वो है आपके इंस्टीट्यूट पिन कोड का। तो आपका जो इंस्टीट्यूट का पिन कोड है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद है ट्वेल्थ की जानकारी, सेम आपका पास आउट होना ज़रूरी है। ईयर ऑफ पासिंग आपका क्या है वो आपको जानकारी देनी है। कोर्स स्ट्रीम आपको ट्वेल्थ या इक्विवेलेंट सेलेक्ट करना है। सेम आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो बोर्ड का नाम है वो आपको सेलेक्ट करना है, रिजल्ट मोड सेलेक्ट करना है, आपके नंबर्स की आपको यहाँ पर एंट्री करनी है तो आप अपने नंबर की एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। आपका रोल नंबर क्या है वो आपको देना है, इंस्टीट्यूट का नाम और एड्रेस देना है और इंस्टीट्यूट कहाँ पर है उसके लिए आपको उसका पिन कोड देना होगा। बेसिक जानकारी है टेंथ एंड ट्वेल्थ की जो कि आप यहाँ फिल करेंगे और इसके बाद इस कैप्चा कोड को आपको फिल करना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट आपको डाटा को यहाँ से कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके खिलाफ कोई भी केस वगैरह या क्रिमिनल प्रोसीडिंग है या नहीं है, आप यहाँ पर यस या नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये सिक्योरिटी कोड देकर यहाँ पर आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना होगा।
इसके बाद है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड, जो कि आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। साइज देखिए आपको दिया गया है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर के लिए। ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर उसे अपलोड कर सकते हैं। अपलोड होने के बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप जो है वो है आपके प्रीव्यू का। तो आप यहाँ पर देखिए नाम, डीओबी, आपकी category, employment details, qualification, gender, father name, mother name, category, post applied for आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से I agree करेंगे और फाइनल सबमिशन यहाँ से कर देंगे। अब इसके बाद फ्रेंड्स लास्ट स्टेप जो बचता है वो है आपके पे एग्जाम फी का। आपको फ्रेंड्स इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, ऑनलाइन पेमेंट को सेलेक्ट करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट करना है और उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, पेमेंट गेटवे आपका ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर कोई भी पेमेंट गेटवे चूज कर सकते हैं और उसके बाद आप प्रोसीड करेंगे पेमेंट करने के लिए। एक बार जब आप यहाँ पर प्रोसीड करेंगे उसके बाद थोड़ा सा वेट आपको करना है, जिससे बिल डेस्क आपका ओपन हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो भी बिल डेस्क आपका ओपन होता है उसका में फ्रेंड्स आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे नेट बैंकिंग के, चाहे आप एसबीआई यूजर हैं या अदर बैंक यूजर हैं, एसबीआई का डेबिट कार्ड है, अदर बैंक का डेबिट कार्ड है, यूपीआई यूजर है, क्रेडिट कार्ड यूजर है, आप कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप जो भी ऑप्शन से पेमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। और पेमेंट वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर फ्रेंड्स डाटा को दो बार वेरीफाई करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स अपने कार्ड की डिटेल्स को फिल करेंगे और कार्ड की डिटेल्स को फिल करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से पे कर सकते हैं। और जैसे ही आपका पेमेंट यहाँ पर वेरीफाई होगा, सक्सेसफुल हो जाएगा, आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका फ़ी पेमेंट का जो ऑप्शन है वो कंप्लीट आपको यहाँ पर मिलता है। और लास्ट स्टेप देखिए आपको मिलता है डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करें और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फ्रेंड्स आप डाउनलोड करके अपने पास ज़रूर रख लें फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Indira Gandhi National Open University का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए।